आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा आज का क्वेश्चन है, क्या दिया जा रहा है क्वेश्चन में? For the following reaction scheme percentage yields are given along the arrow. तो यहाँ पर जो है परसेंटेज यील्ड भी दी जा रही है। ये एक पैराग्राफ क्वेश्चन है, ठीक है। पैराग्राफ वाइज क्वेश्चन जो है ये आपके दो पूछे जा रहे हैं। तो इसमें जो है हम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव को जो है यहाँ पर देखेंगे। The value of x, मतलब एक्स की जो वैल्यू आएगी वो हमको यहाँ पर बतानी है। ये एक जो है क्या है, क्वेश्चन स्टेम है, question stem for question number five and six, ठीक है। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे only on question number five, ठीक है। तो आपका जो है यहाँ पर क्या दिया जा रहा है, ये है M G two C three जो है ये आपका दिया जा रहा है। और M G two C three की जो रिएक्शन है वो किससे करानी है हमको, वाटर से करानी है। जब हम वाटर से रिएक्शन कराएँगे तो आपका जो है यहाँ पर प्रोपाइन का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि M G two C three जो है ये आपका हाइड्रोलिसिस होगा और हाइड्रोलिसिस होने के बाद जो है ये आपका प्रोपाइन बनेगा, that is the P, ठीक है। अब पी जो है ये आपका कितना फोर ग्राम जो है ये दिया जा रहा है। अब पी को जो हम लिख सकते हैं सी थ्री एच फोर और सी थ्री एच फोर का जो मॉलिक्यूलर वेट होता है, ठीक है, मॉलिक्यूलर वेट जो होता है वो आपका फोर्टी होता है। तो जब मॉलिक्यूलर वेट जो है हमारा फोर्टी आ रहा है तो हम मोल्स निकाल सकते हैं। मोल्स इज इक्वल टू होता है given weight, given weight divided by molecular weight, ठीक है। और आपका जो है यहाँ पर क्या आ जाता है, मॉलिक्यूलर वेट आ जाता है, ठीक है। तो गिवन वेट कितना, फोर, फोर बाई फोर्टी मतलब जीरो पॉइंट वन मोल, ठीक है। तो ये जो आपका P है ये आपका जीरो पॉइंट वन मोल है, ठीक है। हमको जो है मोल में हम यहाँ पर निकालेंगे। अब इस P की रिएक्शन जो हमको किससे करानी, N A N H two से करानी, ठीक है। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर क्या होगा, एन एच टू माइनस, ठीक है, ये आपका आ जाएगा एन ए प्लस। तो एन एच टू माइनस क्या करेगा, एसिडिक प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा। So it will abstract the acidic proton and form the ammonia. और अमोनिया जो है ये आपका बाहर हो जाएगा। यहाँ पर क्या बनेगा, C triple bond C, C के ऊपर नेगेटिव चार्ज और यहाँ पर जो है एन ए प्लस, ठीक है, ये बन जाएगा। अब इसकी रिएक्शन जो है हमको किससे करानी, यहाँ पर जो है हमको करानी एम ई आई, ठीक है। एम ई का मतलब जो है ये आपका क्या हो जाएगा, मेथिल ग्रुप, मतलब सी एस थ्री आई, ठीक है। सो सी एस थ्री आई की जो है आ, यहाँ पर रिएक्शन करानी है। तो ये जो है ये आपका क्या है, इसके ऊपर जो है नेगेटिव चार्ज है, तो it will act like a nucleophile और यहाँ पर जो है ये it will attack on this carbon atom and removes this leaving group and form the C S three C triple bond C and C S three, ठीक है। ये आपका जो है फॉर्म होता है। और दिस कंपाउंड इज क्यू, ठीक है, ये आपका जो कंपाउंड है ये आपका क्यू है। और इसमें जो है ये आपका कितना 75% जो है ये आपका यील्ड uh, बताया जा रहा है। तो 0.1 मोल का जो है 75% मतलब 75 बाई 100, ठीक है। तो ये आपका जो है कितना आ जाएगा, 0.075 मोल आ जाएगा, ठीक है। दिस इज द क्यू, ठीक है।
तो Q जो है ये बना और यहाँ पर जो है आपका 0.075 मोल जो है आपका आ रहा है। अब इसके बाद जो है अगर हम यहाँ पर देखते हैं कि जो आपका C S three C triple bond C और यहाँ पर जो है ये आपका सी एस थ्री और इसी तरीके से सी ट्रिपल बॉन्ड सी और यहाँ पर जो है ये आपका सी एस थ्री ये जो है ये आपका सी एस थ्री और इसी तरीके से इधर सी ट्रिपल बॉन्ड सी और यहाँ पर जो है ये आपका सी एस थ्री ये आपका जो है सी एस थ्री ठीक है। और आ, ये क्या करेगा, ये इधर बॉन्ड जो है ये आपका आएगा, ये बॉन्ड जो है इधर बनाएगा, ये इधर बनाएगा, ठीक है। So it will form like this और यहाँ पर जो है ये आपकी क्या बन जाएगी, आ, एक आ, जो है यहाँ पर बॉन्ड बन गए, ठीक है। ये ये और ये ये वाला, ठीक है, ये वाला बना, ये वाला बना, ये वाला बना, ठीक है। और यहाँ पर जो है आपके कहाँ कहाँ डबल बॉन्ड है वो भी हम जो है यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। आ, अगर हम यहाँ पर जो है बात करते हैं डबल बॉन्ड की तो आपका जो है एक इधर है, ठीक है, एक इधर है, एक इधर है, ठीक है। और सभी जगह जो है आपका C S three, C S three, C S three, C S three, C S three और ये आपका सी एस थ्री। और ये जो कंपाउंड आपका बना है ये आर हो गया, ठीक है, दिस इज कंपाउंड आर. और ये जो है ये आपका एक्स ग्राम जो है दिया जा रहा है। इसका मॉलिक्यूलर वेट होता है आपका, आप इधर जो है काउंट करेंगे इसको, जब मॉलिक्यूलर वेट निकालेंगे 162 आता है, ठीक है। अब यहाँ पर 162 जो है इसका मॉलिक्यूलर वेट है। अब देखो अगर हम यहाँ पर जो है बात करते हैं अपने क्वेश्चन की तो आपका जो है zero point zero seven five mole जो है ये आपका क्या बना था, ब्यूट टू आइन जो है ये आपका बना था, ठीक है। तो इसको जो है ब्यूटाइन बोलते हैं, ब्यूट टू आयन मतलब ब्यूटाइन जो है आपका क्यू हो गया। अब क्यू से जो है हमको एक मोल की रिएक्शन करानी है, यहाँ तीन मोल जो है इसके लग रहे हैं, ठीक है। थ्री मोल से एक मोल प्रोडक्ट बन रहा है। तो आपका सबसे पहले तो परसेंटेज यील्ड जो है निकालते हैं zero point zero seven five into और यहाँ पर जो है ये आपका कितना फोर्टी परसेंट जो है ये आपका यील्ड हो रहा है, तो फोर्टी बाई हंड्रेड, ठीक है। अब यहाँ पर थ्री मोल से जो है एक मोल प्रोडक्ट बन रहा है, तो आपको जो है क्या करना पड़ेगा, वन बाई थ्री करना पड़ेगा, क्योंकि हमको जो है एक ही मोल के लिए जो है निकालना है आगे। तो आपका जो है यहाँ से आ जाएगा और इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो आपका यहाँ पर जो है कितना आ जाना चाहिए, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन मोल, ठीक है, ये मोल में आया है। तो x जो है इसका वेट है, ठीक है, तो x is equal to आपका कितना हो जाएगा, मोल्स ठीक है, इनटू मोलर मास, ठीक है। वेट कभी भी निकालना हो हम कैसे निकालते हैं, ठीक है, मोल्स क्या होता है, गिवन वेट, ठीक है, अभी बताते हैं, moles is equal to given weight divided by molecular weight, ठीक है, मोलर मास जिसको बोलते हैं मॉलिक्यूलर वेट, तो हमको गिवन वेट निकाला तो मोल्स इनटू मोलर मास, ठीक है, या मॉलिक्यूलर वेट, ठीक है। तो आपका जो है x का वैल्यू निकल आएगा, ये आपका जो है गिवन वेट है, मोल्स कितना 0.01 है और यहाँ मोलर मास जो है ये आपका कितना 162 है, तो यहाँ से आ जाएगा 1.62 ग्राम, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ x is, ठीक है, वैल्यू ऑफ x is 1.62, ठीक है। ये आपका जो है वैल्यू कितना हो जाएगा यहाँ पर 1.62 जो है ये आपका वैल्यू यहाँ पर हो जाएगा, ठीक। अब हमने जो है हमने क्या निकाला, x का वैल्यू निकाला, मतलब फिफ्थ क्वेश्चन जो है हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन जो है ये क्या हो गया, सॉल्व हो गया है। अब हमको चलना है नेक्स्ट मतलब सिक्स वाले क्वेश्चन में, ठीक है। सिक्स में जो है हमको निकालना y की वैल्यू, ठीक है। तो ये जो है ये हमको यहाँ पर निकालना क्या है, अपना जो है सिक्स क्वेश्चन में जो है y का वैल्यू जो है हमको निकालना है। तो अब हम y ढूंढेंगे, ठीक है। Y जो है ये आपका इधर बन रहा है, तो कैसे बन रहा है, P से, ठीक है। तो हमारा जो लिंकिंग है वो फिफ्थ वाले क्वेश्चन से ही है। तो P में जो है ये आपका क्या बना, सी थ्री एच फोर बना, मतलब यहाँ पर जो है आ, आ, क्या हो जाएगा, प्रोपाइन जो है ये बना हुआ है, ठीक है। अब इसकी नेक्स्ट जो रिएक्शन होगी उसको जो है हम लिख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमको जो है छठवां जो है क्वेश्चन का आंसर जो है चाहिए। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर जो है C H three C triple bond C H और यहाँ पर जो है ये आपका क्या हो जाएगा, दिस इज दी पी, ठीक है। और P में जो है ये आपका क्या है 0.1 मोल जो है ये हमारा बन रहा था, ठीक है। अब यहाँ पर जो है नेक्स्ट क्या दिया जा रहा है, एच जी प्लस टू के साथ जो है ये आपकी रिएक्शन होगी और H प्लस के प्रेजेंस में आपका जो है यहाँ पर होगा। तो ये कौन सा है, यहाँ पर जो है थ्री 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 केल्विन पर होगी और ये जो है ये आपका हंड्रेड परसेंट यील्ड के साथ होगी, ठीक है, हंड्रेड परसेंट यील्ड के साथ। तो जब हम एच जी प्लस टू के साथ जो है रिएक्शन कराते हैं किसका, प्रोपाइन का, तो ये आपका जो है किस किसका फॉर्मेशन करता है, एसीटोन का फॉर्मेशन करता है। और एसीटोन जो है ये आपका क्या बन जाएगा, C H three C double bond O C H three, ठीक है, ये बन जाएगा। और ये हंड्रेड परसेंट यील्ड के साथ है, ध्यान रखना हंड्रेड परसेंट यील्ड मतलब जीरो पॉइंट वन मोल ही बनेगा आपका यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो है इसकी रिएक्शन जो है हमको करानी है बेरियम हाइड्रोक्साइड से, ठीक है, B A O H whole twice, ठीक है। और ये जो एसीटोन जो हमारा बना था वो आपका क्या है, कौन सा कंपाउंड, एस कंपाउंड है, ठीक है। ये आपका कौन सा है, एस कंपाउंड है और इसके बाद जो है हमको हीट करना है, ठीक है। बेरियम हाइड्रोक्साइड जो है ये आपका क्या होता है, बेस होता है, ठीक है। और बेस जो है ये आपका क्या है, कीटोन से जो है ये क्या करेगा, प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा और जब प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा तो यहाँ पर जो है एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन जो है ये आपकी होगी और एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन में जो है ये आपका क्या बनेगा, सो ये जब यहाँ पर जो है कार्बेनाइन जो है बन जाएगा, जब प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा सो कार्बेनाइन जो है ये आपका अटैक करेंगे और ओ पे माइनस चार्ज आएगा, ठीक है। और ओ पे जैसे ही माइनस चार्ज आएगा so it will abstract the proton from water, ठीक है। आपका जो है यहाँ पर क्या बन जाएगा, C H three C double bond O और यहाँ पर जो है ये आपका सी एच टू, ये आपका जो है क्या हो जाएगा सी ओ एच और यहाँ पर जो है ये आपका सी एच थ्री, ये भी आपका जो है सी एच थ्री। अब क्या होगा, हीट करने पर जो है ये आपका वाटर मॉलिक्यूल जो है बाहर निकल जाएगा, ये ओ एच और यहाँ से एच, ठीक है। मोर स्टेबलाइज्ड प्रोडक्ट जो है ये आपका फॉर्मेशन होगा C H three C double bond O और यहाँ पर जो है आपका C H double bond C और यहाँ पर जो है आपका सी एच थ्री और इधर आपका जो है सी एच थ्री, ये बनेगा यहाँ पर जो है ये आपका कौन सा कंपाउंड बनेगा, ये दिस इज द टी, ठीक है। हमको यहाँ पर जो है टी का फॉर्मेशन हो गया, ठीक है, दिखाते हैं अभी आपका जो है टी ये बन गया, ठीक है। ये आपका किस आ, कितने परसेंट यील्ड पर है, 80% यील्ड पर है, ठीक है। जब हम 80% यील्ड देखेंगे यहाँ पर निकालेंगे तो 80% जब निकलेगा तो आपका क्या हो जाएगा, 0.1 मोल था का 80% मतलब 80 बाई हंड्रेड, ठीक है। और यहाँ से आ जाएगा आपका 0.08 मोल, ठीक है। ये आपका इतना बन रहा है। इसके बाद हमको करानी NaOCl की रिएक्शन और NaOCl कौन सा रिएजेंट है, हैलोफॉर्म रिएजेंट, ठीक है। तो ये आपका जो है हैलोफॉर्म मतलब यहाँ पर जो है क्लोरोफॉर्म रिएजेंट, ठीक है। तो ये स्पेशली जो है ये आपका कौन सा हो जाएगा, क्लोरोफॉर्म रिएजेंट हो जाएगा और क्लोरोफॉर्म रिएजेंट की रिएक्शन जो है हमको करानी है और ये जो है ये आपका 80% यील्ड के साथ जो है ये आपका आएगा, ठीक है। तो आपका जो है यहाँ पर मिथाइल कीटोन मौजूद है, तो मिथाइल कीटोन मौजूद होने की वजह से जो है ये आपका क्या बन जाएगा यहाँ पर आ, जो है अगर हम यहाँ पर जो है बात करते हैं this will form C H C L three, एक ये बन जाएगा। दूसरा जो ऑर्गेनिक कंपाउंड जो हमारा बनेगा उसकी बात हमको यहाँ पर करनी है, तो सी एच थ्री सी और यहाँ पर जो है ये सी एच थ्री और ये था डबल बॉन्ड सी एच और यहाँ पर जो है ये C double bond O, O पे माइनस और यहाँ पर जो है एन ए पर एन ए प्लस, ठीक है।
अब यहाँ पर जो है हमने एक बात और ये भी देखी है कि जो आपका यहाँ पर हमने जो कंपाउंड जो आ, आपके यहाँ पर लिए, ये आपके दो मोल ले रहे हैं, ठीक है, और हमने जो है यहाँ पर 80 परसेंट जो है ये आपका कर दिया, तो हमें जो है यहाँ हाफ से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, ठीक है। सो ये आपका आ जाएगा 0.04 मोल जो है ये आपका आ जाएगा। अब इसका भी हमें जो है 0.04 मोल का भी 80 परसेंट निकालना है, तो हमारा जो ये जो कंपाउंड बनेगा, क्योंकि हमें जो है अभी कुछ भी इसके आगे जो है नहीं दिया जा रहा, ठीक है, और ये जो है डीकलराइज डीकलराइज करता है बेयर्स रिएजेंट को, ठीक है। क्यों क्यों डीकलराइज करता है? क्योंकि due to presence of a double bond, ठीक है, यहाँ डबल बॉन्ड की वजह से जो है डीकलराइज डीकलराइज किसको, बेयर्स रिएजेंट, ठीक है, बेयर्स रिएजेंट, ठीक है। सो ये इसको जो है डीकलराइज करता है क्योंकि आपका जो है डबल बॉन्ड मौजूद होता है, डीकलराइज हो जाता है बेयर्स रिएजेंट। और यहाँ पर जो है इसका 80 परसेंट निकालना, तो हमको जो है ये जो कंपाउंड है दिस इज द यू, हम इसी को मान कर चलेंगे, ठीक है। और ये जो है ये आपका कितना हो जाएगा 0.04 का जो है हमें कितना चाहिए, 80 परसेंट चाहिए, तो आपका जो है यहाँ पर इतना आ जाएगा, ठीक, 0.032 मोल आ जाएगा, ठीक है। अगर हम U को जो है ये कंसीडर करते हैं तो इसका जो आपका मॉलिक्यूलर वेट आता है ये आपका आता है 122, ठीक है, क्योंकि आपका जो है आ, कार्बन का जो है बारह होता है, तो ये बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीस बारह कितना हो जाएगा आपका थर्टी प्लस बारह, ठीक है, और यहाँ पर जो है ये बारह एक तेरह, ठीक है, और यहाँ पर बारह, फिर ऑक्सीजन का जो है आपका कितना हो जाएगा यहाँ पर सोलह प्लस सोलह प्लस ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ये आ जाएगा, और यहाँ से आ जाएगा एक सौ बाईस, ठीक है। अगर एसिड मान रहे हैं तो आपका जो है यहाँ पर क्या आ जाएगा, ओ जो है ये आपका Na प्लस की जगह जो है आपका H आ जा, H प्लस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो है एसिड आ जाएगा तो एसिड को जो है मॉलिक्यूलर वेट आ जाएगा वो आपका हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। अगर हम यहाँ पर जो है एसिड मानते हैं, ठीक है, एसिड मानते हैं तो आपका जो Y का वैल्यू आना चाहिए वो कितना आ जाएगा, moles into zero point zero three two जो है ये मोल्स हो जाएंगे इंटू मॉलिक्यूलर वेट, ठीक है। तो मॉलिक्यूलर वेट एसिड का होता है हंड्रेड, तो यहाँ से आ जाएगा आपका थ्री पॉइंट टू ग्राम, ठीक है। और यही चीज अगर हमने जो है किसके लिए मांगी, zero point zero three two mole जो है ये आपका हो जाएगा। और ये जो है ये आपका सॉल्ट के लिए अगर हमने बोला, ठीक है, अगर हम जो है सॉल्ट कंसीडर करते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है कुछ दिया नहीं है आगे, तो सॉल्ट कंसीडर करने पर जो है आपका कितना आ रहा है थ्री पॉइंट नाइन ज़ीरो फोर ग्राम जो है ये आपका आ रहा है। तो हम जो है यहाँ पर कितना लिखेंगे, थ्री पॉइंट नाइन ग्राम ही जो है लिखेंगे, तो ये y का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन है ये आपका क्या है कि जो x एंड y जो है ये आपके r और u के जो है आ, क्या है मास है रिस्पेक्टिवली, मोलर मास जो है आपका दिया जा रहा है, ठीक है। Value of y is, y की वैल्यू जो है ये आपका कितना आ रहा है, थ्री पॉइंट टू ग्राम आ रहा है और एक जगह आ रहा है थ्री पॉइंट नाइन ग्राम, ठीक है। इनमें से आपका जो है कोई भी हो सकता है। और आपका जो है यहाँ पर आ, जो है ये आपका कितना आया था, इसको भी हम बता देते हैं, वन पॉइंट सिक्स टू ग्राम आया था, ठीक है, वन पॉइंट सिक्स टू ग्राम, ठीक। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।